आज के इस दौर में मेडिकलेम लेना कितना जरूरी है ये तो हम सब ही जानते हैं और मेडिकल एमेजनसी में ये कितनी काम आती है ये भी ज्यादा तर लोगों को पता है और वही मैसेज पंडया स्टोर के इस एपिसोड में देने की कोशिश की गई है दरसल शिवा की एक fight होती है जिसमें शिवा 50,000 रुपए तो जीच जाता है लेकिन उसे बुरी तरीके से चोटा जाती है जिसके बाद शिवा को hospital में admit करते हैं लेकिन जैसे ही शिवा को ये पता चलता है कि उसके इलाज के लिए काफी सारे पैसे लगने वाले हैं तो वही शिवा hospital से भाग जाता है अब यहाँ शिवा का परिवार काफी जादा परिशान है कि आखिर hospital से शिवा गया कहाँ वह अभी तो डॉक्टर की बाद रही थी उससे अठलाग सुनके चला क्या होगा अरिवार में मोच ने पूपना चाहता तो वह क्यों परशान मत हो हम घृतर के देखते घरी जाओ बचाए वह शिवा तो हॉस्पिटल से भाग कर घर पर ही आता है और शिवा को घर पर सही सलामत देख घर वालों की जान में जाना जाती है अब पंडिया परिवार काफी मुश्किलों से गुजर रहा है जहां उनके पास शिवा के इलाज कराने की भी पैसे नहीं है तो उसे की चर्चा इस सीन में चल रही है कि या खिर शिवा का इलाज कैसे कराया जाएगा यह आएग जिलती संदेगी दिया है जाथ लाज सिवा है जो धडिया शिवादबस फेसे शिक जड़ाल सी चर्कट राए मुष्टे है इस टेर शिवा करें गी जो पैसे आयगे उसे इएक भुटे भी शिवार में शिरू कराएगी है ऑध़ वेले सीन के बारे में शिवा और देव का कहना है आप उनसे ही सुन लीजे जैसे आप समय है तो हॉस्पिटल में भावान सब अचा रहा है अब ही घर में नौकरी नहीं है सब के बास तो शिवा के बास यही ऑप्शन दा की वो लड़ाई लडने जाए और अगर वो जीते तो उसे पचास हजार मिलेंगे चुटकी हॉस्पिटल में और देवर रिष्ट कर देता है उस पर ही आप को एपिसोड में लेगा बट यहांगे कैसे ओट करती है कैसे एड हो ताया है यहां ना चीही हमारा मेसेजरा स्ट्राइब आज ए श्च्छिए अगर अजकी बहुत इम्पॉर्टन तैन किसी ऐख बी इमर्जन सी पर आजाए पार अज़ पीज़ कप ठीज में तियुक्ष देलिग में जुँटा लडगा बहुत डीटैलिग में गुसरा है बट जुब्ही है इस विज़ू अइस्टि प्रिवार पर जुख अपनी जगा पैसे जोड के पंढिया स्टोर वापस कैसे लाया जाए यह सोचने में लगे हैं श्वयदा को कैसे च तो देखा आपने कि मैडिक लेम कराना कितना जादा जरूरी है वैसे पंड्या स्टोर में जब भी कोई मुसीबत आती है तो सारा परिवार एक साथ एक जुट हो जाता है और सब मिलकर सामना करते हैं और देखना यह है कि यह जो मुश्किल इनके सामने आई है इसका सामना यह सभी कैसे करते है इस एपिसोड के बारे में आप सभी का क्या कहना है हमें कॉमेंट सेक्षिन पर जरूर बताएं कि कि